आज मैं देख रहा हूँ कि तृपुरा में लोग हिंदू मुसल्मान के बारे बात कर रहे हैं ट्राइबल बिंगॉली के बारे बात कर रहे हमारे ट्राइबल के अंदर रियांग जमतिया देव बर्मा उच्छोय के बारे बात कर रहे हैं Christian Hindu के बारे बात कर रहे है, कोई development के बारे बात नहीं कर रहे है, कोई एकता के बारे थांसा के बारे बात नहीं कर रहे है, कोई रास्ते के बारे बात नहीं कर रहे है, कोई कल नौकरी के बारे बात नहीं कर रहे है, सब धरम के नाम में या फिर एक दूसरे से लडने के नाम में बात कर रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है, ये जहर कौन फैला रहा है, मैं आपको बोलना चाहता हूँ और अपने तीप्रा मौथा के वारियस को बोलना चाहता हूँ, आप हिंदू हो, मुसल्मान हो, क्रिश्चिन हो, मैंने ये पार्टी किसी के बीटीम होने के लिए नहीं बनाय लेकिन जब अन्याय होता है, हम लोग आज अलाइंस में हैं, लेकिन अगर कोई किसी को मारा जाता है, किसी के ओपर अटैक होता है, अगर वो गलत काम है, तो हमें आवाज उठाना चाहिए, क्योंकि हम पावर में आये हैं, लोगों को मदद करने के लिए, चुप बैठने के लेकिन नहीं आये हैं, तो अगर हमारे कुछ लोगों को कुछ लीडर्स को चर भी चड़ गई है, तो मैं अपने वोरियोस को बोल रहा हूं कि आपको किसी ने रोका नहीं है, सत्य के लिए बात करने के लिए, सच तो बोलना पड़ेगा, ठूथ इस एपसलूटली इसेंशल और ये मेरा आवाज है, बुभागरा का आवाज है, बुभागरा ने आपको कभी नहीं बुला है, चुप बैठो, बुभागरा ने हमेशा कहा है कि सचके लिए बात करो, अन्याय के खिलाफ आवाज उठाओ, तो मैं आप सबको बोल रहा हूं, एक रहिए, सबसे बात कीज और अपने आपको आइजिलोजिकली और पुलिटिकली अलाइव रखिये आपको अलग बनके ही काम करना है आपको चुप बैठने के लिए मैंने ये पार्टी नहीं बनाई तो जब करप्शन होता है आवाज उठाईए जब किसी के खिलाफ अन्याय होता है कोई गरीब को मारा जाता है अन्याय उठाईए जब पुली स्टेशन में किसी को मारा जाता है बात उठाईए जब किसी का मस्जित मंदिर या चर्च को जलाया जाता है आवाज उठाईए शांत से उठाईए लेकिन आवाज उठाईए क्योंकि एक दिन ऐसा समय भी आ सकता है जब आप चुप करना चाहिए मैं ये ओडियो मेसेज भेज रहा हूं कि मैं चाहता हूं कि तुरुप्रा में शांती रहे डेवलप्मेंट हो और हम सब हिंदू, बंगाली, मुसल्मान, क्रिशिन, बुधिस सब एक संग रहे लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है कुछ लोग जहर फेलाने की कोशिश कर ये समय है आपको सत्य का संग रहना है और चुप बैठने से कुछ नहीं होगा लेकिन जब आप आवाज उठाओगे तो शस्त्र से नहीं, एकता से, शांत से, वाइलन्स नहीं, लेकिन आवाज को दबाने भी नहीं दीजे, लेकिन वाइलन्स मत कीजे, बस यही मेरा मेसेज जो मैं बोल रहा हूँ, विचार कीजिए